हाई माई नेम इजपरा माई डिये फ्रेंड्स हम बहुत बार सुनते हैं कि हमारी बाहर के दुनिया हमारे अंदर के दुनिया का प्रतिबंगर यदि हमारे बाहर की दुनिया में संगर्स है, उलजने हैं, फसे हुए हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, तो एक बार अपने अंदर के दुनिया को चेक करने के जरूरत है, कई ऐसा तो नहीं, हमारा इनर एलाइनमेंट खराब है, हमारे अंदर की लेबदता टूप चुकी है, इसलिए हमारे जीवन में संगर्स का एक बड़ा कारण हो सकता है, एलाइनमेंट को आप एक्जामपल से भी समझ सकते हैं, कि माना कि आप किसी गाड़ी में सफर कर रहे हैं, लेकिन उसके चारो टायर्स एलाइन नहीं है, वो अलग-अलग दिशाओं में दोड़ने की को पूसिस कर रहे हैं, तो आपकी जीवन में संगर्स रहेगा, सफर में आपको देरी होगी, बहुत मुम्किन है कि आप मनजी तक ना पहुचे बीच में घड़े हो जाएंगे, इसलिए अपने गाड़ी के टायर्स को एलाइन कराना जरूरी होता है, आप जो जीवन में पाना चाहते हैं, सोचने की जरूरत है कि उस पर चलने से पहले आप अपने अंदर में देख लीजिए कि आपके विलीवस और वैल्यूस उसकी पती क्या है, दोनों का अलाइनमेंट नहीं होगा, तो संगर्स बना रहेगा, बहुत चीज़ें कॉंचिसली आपके लिए जरूरी हो बिजनिसमेंट धोका देते हैं, नमबर दो से पैसा कमाते हैं, लोगों का पागल बनाते हैं, इसके मतलब आपके विलीवस बिजनिसमेंट के लिए नेगिटिव हैं, उधर आप बिजनिस चलाना चाहते हैं, तो आपको सफलता नहीं मिलेगी, क्योंकि आपकी वैल्यूस मे श्थाँते हैं सफल होना चाहते हैं प्रोफेशन में आगे वरना चाहते हैं लेकिन आपके believes doctors के लिए क्या है एक पर अपने अंदर जंग लेना आप पैसा कमाना चाहते हैं आपके लिए पैसा important है valuable है लेकिन उधर आपके बिलीफ्स पैसे के लिए क्या है वो पैसे मोर अपके बागर्टिम है आपके बिलीफ्स से की पैसा तो फरीशानिय लाता है अपनों से समनी बढ़ाता है उखचें चीन लेता है जादब पैसे का करना क्या पैसा कमाने के लिए efforts कर रहे हैं तो आपके values और beliefs मैच नहीं करेंगे तो पैसा नहीं आएगा सबना रहे हैं जरूरत है अंदर का inner alignment create करने की आपके beliefs आपके values जो आप कर रहे हैं उसको support करेंगे तो आपके अंदर से positive energy generate होगी वहीं आपके actions को support करेंगी तभी आप अपने destination तक पहुच पाएंगे यदि ऐसा है तो एक बार आप अपने beliefs को values को check करें नंबर दू यदि आपके beliefs और values के अंदर alignment बन जाता है तब आप action लेते हैं आगे चलते हैं तो इवन में एक सवाल बीच-बीच में उठता ही रहेगा इस पर भी काम करने की जरूरत है इसे भी आप equally important समझें आपके अंदर बार-बार सवाल उठेगा इसे आप क्यों करना चाहते हैं आपका करने का purpose क्या है हमें अपने inner को हमें अपने inner world को satisfy करने की जरूरत है आप क्यो और जैसी इस क्योंकि आप answer देते हैं मैं इसलिए करना चाहता हूँ कि अपनी life में चाहता हूँ comfort आए, मेरा lifestyle change हो, मेरा जीवन बहतर हो, मेरे पास पैसा हो, मेरे पास बड़ा घर हो, महेंगी गाडिया हो या मैं लोगों को दिखाना चाहता हूँ कि मैं क्या हूँ अपने आपको प्रूव करना चाहता हूँ, तो समझ लीजेगा यहां पर आप अपने अंदर में negative emotions के साथ में चलने, negative emotions का मतलब है, यहां पर आपके अंदर self interest है, greed है, यहां पर आपके अंदर arrogance है, आप अपनी ego को satisfy कर रहे हैं, यहां पर इपनी ego को satisfy करने के लिए जो भी आप काम करेंगे, आप फिर उलजेंगे, फिर फंसेंगे, क्योंकि यहां पर आपका why, आपका क्यों, आपका purpose, ठीक तरह से defined नहीं है, यहां defined है, तो negatively defined है, जो negative energy generate करेगा, आपको फंसाएगा, यदि आप कुछ भी कर रहे हैं, negative emotions के साथ में कर रहे हैं, तो negative emotions जतने ज्यादे हमारे होते हैं, उतनी ही हमारे intelligence block हो जाती है, और blocked intelligence में लिए गए decisions हमारे गलत होते हैं, इसलिए हम जीवन में फंस जाते हैं, अपने beliefs को और अपने values को align करने के बाद में, अपने purpose को भी define करना होगा, उसे भी divine बनाना होगा, मेरा मतलब बद्दिव्य करना होगा, यहां पर जब दन देना चाहता हूँ, इसलिए अपने जीवन को सफल बनाना चाहता हूँ, जब तक आप अपने purpose को ढूंते रहना, उस पर काम करते रहना, जब तक आपका purpose divine नहीं होगा, तब तक आपके अंदर से positive energy generate नहीं होगा, जब आप इस दुनिया में contribute करने की बात करते हैं, जब आपका purpose divine होता है, तो परमातमा आपके साथ होता है, क्योंकि आप उसके दुनिया को बहतर बनाने के लिए जिस दिन काम करने की सोचने लगते हैं, वो आपकी छोड़ी से दुनिया को बहतर बनाने के लिए काम करने लगता है, आपके निजे दुनिया में फिर इतना आता है जो आपके visualization और लोगों की calculation से परह होता है यदि आपका purpose defined नहीं है यदि आपका purpose divine नहीं है no visualization will work in your life अभी हमने दोस्तों तीन बातों को समझा आउटसाइड वर्ल में दिफस गए है तो सबसे पहले अपने अंदर चेक करें हमारा belief क्या है जो हम कर रहे है हमारी values क्या है दोनों aligned है align है तो करने के पीछे हमारा purpose क्या है purpose हमारा divine है divine से मेरे मतलब देने का है दूसरों को help करने का है तो निश्चित ही आप समझ लेना आप पूरी तरह से congruent है आप पूरी तरह से aligned है आप जीवन में रात दिन आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे problems, challenges आएंगे वो आपको सिखाएंगे क्योंकि ताकि आप और maturity के साथ रूपर उठ सकें और जीवन में आगे बढ़ सकें आप यदि अपने आप में align होंगे तो आपके अंदर से अभी हाँ पर आपकी अलग identity create होगी आप अपने आपको अलग तरह से देखना शुरू करेंगे आपकी नई identity बनेगी यहां पर आपकी self-image बढ़ेगी यहां पर आपकी self-respect बढ़ेगी यहां पर आपकी self-esteem बढ़ेगी आप पुरी तरह से positivity से भड़ चुके होगे आप जीवन में हर एक challenges को पार करते हुए आगे चले जाएंगे आपके अंदर की दुनिया और बाहर के दुनिया दोनों बदलेगी इस मंत्र को अपने जीवन में लगा करके आप इसका अहोजरू करना निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी किसी भी सफल इंसान की जो आज आपके role model हैं जिनकी आप पूजा प्राथना करते हैं कि जिन्दगी में जहां करके देखना वो अपने अंदर से aligned थे उनके beliefs उनके values उनके purpose पूरी तरह से defined थे clarity के साथ वो जीवन जीते थे और अपने जिन्दगी में आगे बढ़ते चले ज हो सकता है लेकिन इसके पास वो freedom भी हो किसी भी गहरे गड़े में गीर सकता है क्योंकि choice हमारे पास है यह केवल human being के पास है आप अपने inner world को check करना अपना purpose define करना align होकर के जीवन में आगे बढ़ना सफलता निश्चित है अंदर भी peace रहेगा बाहर भी peaceful world होगा दुनिया मत आप यहीं मेरी बात से सहमत है तो वीडियो को like कर किसी एक के साथ share करें चैनल पढ़ नहीं है तो चैनल को subscribe कर बेल आइकन दवाएं तक सभी notifications आपको on time में करें thanks for your love and support see you soon in the next video thank you to take care of yourself bye till then